हेलो, गुड इवनिंग, नमस्कार। कैसे हैं साथियों? बेसिक आज आप सबका स्वागत है फिर से एक बार आपके अपने परिवार टेस्टबुक में। हम हैं टेस्टबुक एक नई क्रांति। आज की परिकल्पना की जब बात की जाए तो राज्य स्पेशल पर्याय को आधारित करते हुए कुछ विशेष प्रश्नों की श्रृंखला यहाँ पे आपके साथ हम साझा करेंगे, जिनका पर्याय होता है कि हमारे विषय के परिदृश्य में खास करके जब हम राज्य स्पेशल परीक्षा की बात करते हैं और उसमें भी यूपी जीके के ऊपर आधारित, तो यूपी जीके के ऊपर आधारित करते हुए कुछ विशेष प्रश्नों की श्रृंखला आप सबके साथ साझा करें। लेकिन उससे पहले आपको एक विशेष कार्य करना होगा। खासा इस सेशन में जुड़े हैं तो इस सेशन को लाइक और अपने दोस्तों मित्रों के पास साझा करना होगा ताकि उन लोगों को भी इस सेशन में उपस्थित कराया जा सके। इसी बिंदु इसी पर्याय के साथ कि वाग्देवी की कृपा सदैव आपके ऊपर बरकरार रहे। सरस्वती महाभागे विद्या कमल लोचने विद्या रूपी विशालाक्षी विद्या देही नमोस्तुते। माँ वाग्देवी का सानिध्य इस तरीके से प्राप्त हो ताकि नित नई ऊंचाइयों को आप लोग अचीव करते जाएं। यही संकल्पना सदैव से हमारी आपके प्रति होती है। चलेगा, आज के संकल्पना की शुरुआत करते हैं, बहुत ज़्यादा विलंब ना करते हुए। सबसे पहला कार्य करेंगे, कल के प्रश्नों का दोहराव करेंगे और कल के प्रश्नों के दोहराव के उपरांत आज के कुछ नए प्रश्नों की चर्चा करेंगे। तो विशेषतः अगर देखा जाए तो कल के प्रश्नों की जो श्रृंखला है, पहला प्रश्न आपके सामने है कि निम्नलिखित में से बताइए, निम्नलिखित में से हमारे यहाँ पर हथनी कुंड बैराज को किस एक अन्य नाम से जाना जाता है। तो आप भी जानते हैं इसको हम क्या नाम देते हैं, ताजे वाला बैराज बेसिकली नाम दिया जाता है। राज्य की सीमा सहारनपुर के साथ स्पर्श नहीं होती है, तो आप भी जानते हैं हमारे प्रदेश में जो स्पर्श नहीं होती है वह किसके साथ होगी, तो वह हो जाएगी आपके मध्य प्रदेश के साथ। मध्य प्रदेश के साथ हमारे राज्य की सीमा स्पर्श नहीं होती है। एक नाम होता है कि सोनभद्र के बारे में कौन सा कथन सत्य नहीं है। क्या सोनभद्र जोशी काशी है? बिल्कुल है। सोनभद्र दक्षिणी जिला है? बिल्कुल है। सोनभद्र मिर्जापुर मंडल के अंतर्गत आता है? बिल्कुल आता है। लेकिन क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से जो आपका सोनभद्र है यह सबसे बड़ा जिला नहीं है, बल्कि दूसरा सबसे बड़ा जिला है। सबसे बड़ा जिला जो है वो आपके लखीमपुर खीरी के रूप में जाना जाता है। उत्तर प्रदेश में नदी की जब बात की जाए तो सोनभद्र जिले से कौन सी नदी नहीं प्रवाहित होती है, तो आपने कई बार सुना होगा घाघरा नदी, क्योंकि घाघरा हिमालय से निकलने वाली एक नदी विशेषतः देख मिलती है। कहा जाता है कि एक नदी है बेलन नदी। बेलन नदी की जब बात की जाए तो बेलन नदी का विस्तार कहाँ पर नहीं है, तो बेलन नदी की जब बात की जाए तो खासा ध्यान रखिएगा चंदौली नाम के जिले में इसका विस्तार नहीं है। वैसे बेलन नदी घाटी से इतिहास के संबंध में कई सारे स्रोत वगैरह प्राप्त होते हैं। हिंडाल्को, हिंडाल्को की जब बात की जाए तो इसकी स्थापना कब करी गई? हिंडाल्को मतलब आप भी जानते हैं कि हिंदुस्तान एल्युमिनियम लिमिटेड कॉर्पोरेशन की जब बात की जाए तो इसके रूप में इसकी स्थापना की गई है। बेसिक अगर देखा जाए तो इसकी स्थापना सन उन्नीस सौ अट्ठावन में आज सोनभद्र में आपने रेणुकूट नाम सुना होगा, वहां पर इसकी स्थापना की गई है। मुखा वाटरफॉल, मुखा वाटरफॉल या जिसको हम झरना या जलप्रपात के रूप में जानते हैं किस पर आधारित है, तो ये खासा ध्यान रखिएगा बेलन नदी के ऊपर आधारित करते हुए यह जलप्रपात आपको मिलता है। उत्तर प्रदेश के अन्य जिलों में सोनभद्र जिले की सीमा साझा होती है। तो परिपेक्ष की जब बात की जाए तो कहां पर, तो आप भी जानते हैं चंदौली की जो सीमा है वह आपके सोनभद्र के साथ साझा होती है, बाकी प्रयागराज चित्रकूट के साथ साझा नहीं होती है।
कैमूर वन्यजीव विहार की जब बात की जाए तो इसकी स्थापना कब करी गई? तो कैमूर वन्यजीव विहार खासा यह स्थापित हुआ उन्नीस सौ बयासी में, आज मिर्जापुर जिले में अवस्थित है। हमारे यहाँ पर सोनभद्र में कौन सा धातु नहीं पाया जाता है? तो सोनभद्र की जब बात की जाए तो सोनभद्र में जो तत्व नहीं पाया जाता है वो खास करके लोहा, हमारे यूपी के परिप्रेक्ष्य में लोहा की मात्रा ना के बराबर पाई जाती है। कर्मा नृत्य हमारे यूपी में संबंधित होता है। तो कर्मा की जब बात की जाए तो ये कहाँ से? तो ये एक बार फिर से सोनभद्र में एक जनजाति होती है जिसके बारे में आपने कई बार सुना होगा, खरवार जनजाति या खैरवार जनजाति, उनके माध्यम से इसको आयोजित किया जाता है। खासा मोतीलाल नेहरू के नाम से एक बाल संग्रहालय यह यूपी में स्थापित है। कहाँ पर देख मिलता है? तो ये ध्यान रखिएगा, राजधानी लखनऊ के अंतर्गत मोतीलाल नेहरू के नाम से एक बाल संग्रहालय बेसिकली देखने को मिलता है। एक नाम ध्यान रखिएगा कि हरदास जयंती प्रतिवर्ष आयोजित की जाती है, लेकिन कब आयोजित की जाती है? तो हरदास जयंती सबसे पहली बात तो ये ध्यान रखिएगा कहाँ पे आयोजित होती है, तो आज आपका जो वृंदावन है उस वृंदावन में इसका आयोजन किया जाता है। नृत्यकारों की जब बात की जाए तो कौन से ऐसे नृत्यकार हैं जिनका संबंध हमारे कथक नृत्य से नहीं देखने मिलता है? कथक विधा की जब बात की जाए तो खासा ध्यान रखिएगा ध्रुव तारा जोशी, अगर इनकी बात की जाए तो इनका संबंध इससे नहीं है क्योंकि ये सितार बजाने वाले में से एक प्रमुख व्यक्ति आते हैं। नाम आता है महानगर बस सेवा। महानगर बस सेवा की जब बात की जाए तो इसकी शुरुआत कब करी गई? तो आप भी जानते हैं यह शुरू हुआ था उन्नीस सौ बानवे में, लेकिन खास करके 6 जुलाई उन्नीस सौ बानवे में कानपुर नगर निगम से पहली बार इसकी शुरुआत हुई थी। उत्तर प्रदेश के किस जिले में गेंदा सिंह के नाम पे गन्ना प्रजनन और अनुसंधान केंद्र आपको देखने मिलता है? तो ये संस्थान आपके उत्तर प्रदेश के कुशीनगर जिले में बेसिकली देखने मिलता है, जहां पे गन्ने के ऊपर आधारित यह शोध संस्थान। ख्याल गायकी के संबंध में किसका नाम देखने मिलता है? तो ख्याल गायकी की जब बात की जाए तो आपने आमिर खुसरो को कई बार सुना है। आमिर खुसरो को हम लोग ख्याल गायकी का जनक मानते हैं। हमारे उत्तर प्रदेश में आयुर्वेद महोत्सव का आयोजन किया जाता है, तो खेतीबाड़ी के ऊपर आधारित करते हुए इन महोत्सव की जब बात की जाए तो झांसी का नाम ध्यान रखिएगा, जहां पे आयुर्वेद महोत्सव और स्ट्रॉबेरी महोत्सव प्रमुख रूप से है। नाम आता है कि उत्तर प्रदेश में पहली बार निर्यात संवर्धन औद्योगिक केंद्र आपका स्थापित किया गया। ये कहाँ पे स्थापित है? तो ये पार्क आपके ग्रेटर नोएडा में स्थापित किया गया है। सीमेंट उद्योग हमारे यूपी में कहाँ स्थित है? तो आप भी जानते हैं ये चुर्क, डल्ला, चुनार, इन सारे लोकेशन में इसकी अवस्थिति आपको दिख मिलती है। एक नाम होता है कि उत्तर प्रदेश में परंपरागत उद्योग कौन सा है? तो परंपरागत उद्योग मतलब जो लंबे अरसे से हमारे यहाँ पर अत्यधिक मात्रा में लोगों के माध्यम से किया जाता है। तो चीनी उद्योग आप भी जानते हैं, गन्ने का उत्पादन और उसके साथ ही साथ चीनी का उत्पादन, यह बेसिकली हमारे यूपी में आपको अत्यधिक मात्रा में दिख मिलता है। एक नाम आता है कि यमुना नदी आज यूपी में कहाँ से प्रवेश करती है? तो खासा जानते हैं सहारनपुर के फैजाबाद लोकेशन से यमुना नदी हमारे यूपी में प्रवेश करती है। उत्तर प्रदेश के कितने जिले बिहार राज्य के साथ सीमा साझा करते हैं? तो आपने सदैव सुना होगा यूपी के सात ऐसे जिले हैं जो बिहार के साथ सीमा साझा करते हैं। नाम की बात की जाए तो एससी के लिए कितनी सीटें आपकी लोकसभा में आरक्षित की गई हैं तो आप सदैव जानते हैं, या आपके कुल सत्रह सीटों का नाम देखने मिलता है। खासा एनआरआई विभाग की जब बात की जाए तो इसका गठन हमारे यूपी में कब किया गया, तो एनआरआई विभाग हमारे यहाँ पर सन 2014 में गठित किया गया। एक नाम ध्यान रखिएगा कि महात्मा बुद्ध के नाम से प्रौद्योगिकी कृषि विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थापित है, तो यह स्थापित किया जा रहा है आज के आपके कुशीनगर जिले के अंतर्गत। और इन्हीं संकल्पनाओं को हमने कल के सेशन में पूरी तरीके से देखा था। अब आज की संकल्पना की शुरुआत करें, लेकिन आप लोग जरूर ध्यान रखिएगा ये टेलीग्राम चैनल आपके लिए काफी महत्वपूर्ण होता है, इसे जरूर ज्वाइन करिएगा क्योंकि इसके माध्यम से क्लास की पीडीएफ वगैरह आपको प्रतिदिन बस प्राप्त होती है। चलेगा विशेष संकल्पना की जब बात की तो इस कोड को भी आप स्कैन कर सकते हैं अगर आपको सर्च करने पर नहीं मिलता है। पहले प्रश्न की बात करते हैं, आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित से उत्तर प्रदेश का पहला विश्वविद्यालय कौन सा है? ये कानपुर विश्वविद्यालय है, इलाहाबाद विश्वविद्यालय है, बनारस विश्वविद्यालय है या फिर झांसी विश्वविद्यालय है। यूपी के परिप्रेक्ष्य की जब बात की जाए तो यूपी का पहला विश्वविद्यालय किसे माना जाता है? दो चीज ध्यान रखिएगा। पहली बात तो यूपी में कुल छह कृषि विश्वविद्यालय है, ठीक है। और यूपी की जब बात की जाए तो यूपी में कुल छह केंद्रीय विश्वविद्यालय है, ये दो नाम ध्यान रखिएगा। अब बात की जाए तो यहाँ पर एक संदर्भ की जब बात करते हैं तो एक नाम ध्यान रखिएगा, हमारे यूपी के परिप्रेक्ष्य में आपने कानपुर का नाम सुना होगा। कानपुर में एक विद्यालय पड़ता है जिसका नाम है छत्रपति साहू जी महाराज को लेकर के। तो साहू जी महाराज अर्थात आप कह सकते हो कि जब हम बात करते हैं मराठा शासन, तो मराठा शासन को लेकर के एक विशेष विद्यालय हमारे कानपुर में स्थित है। हालांकि इसी कानपुर की जब बात की जाए तो हमारे यूपी में एक आईआईटी भी देख मिलता है जो प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय के रूप में जाना जाता है। टेक्नोलॉजी की बात की तो इसी परिप्रेक्ष्य में ध्यान रखिएगा आईआईएम भी हमारे यूपी में देख मिलता है। खास करके ये कहाँ पे स्थित है तो यह राजधानी लखनऊ में स्थित है। हमारे यूपी की जब बात की जाए तो यूपी में आपने चिकित्सा विश्वविद्यालय के बारे में कहीं सुना होगा। तो चिकित्सा विश्वविद्यालय की जब बात की जाए तो ये भी हमारे यूपी में जो स्थापित है वो खास करके केजीएमयू के रूप में जाना जाता है, जो कब स्थापित हुआ था? 1911 में स्थापित हुआ था। खास करके किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी आपके जब हम बात करते हैं लखनऊ, उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में यह विद्यमान है। खासा अगर देखा जाए तो यहाँ पर विद्यालय कौन सा होगा जो यूपी का पहला विश्वविद्यालय है। यूपी के पहले विश्वविद्यालय की जब बात की जाए तो उसका नाम ध्यान रखिएगा, उसका नाम है इलाहाबाद विश्वविद्यालय। एक्चुअली आप भी जानते हैं तेईस सितंबर को इसकी स्थापना करी गई थी। कब? तेईस सितंबर की जब बात की जाए तो तेईस सितंबर सन 1877 में, सन अठारह सौ सतासी में क्या हुआ था, इसकी स्थापना करी गई थी। और इस विषय पहलू की जब बात की जाए तो विषय पहलू को लेकर के ध्यान रखिएगा कि इलाहाबाद विश्वविद्यालय क्या होता है, यह हमारे यहाँ का पहला विद्यालय अठारह सौ सतहत्तर, अठारह सौ सतहत्तर में इसकी स्थापना की गई। खास करके हमारे यूपी का ये पहला क्या हो जाता है, विश्वविद्यालय होता है। नाम के रूप में अगर देखा जाए तो एक चीज और ध्यान रखिएगा, इसको हम लोग क्या कहते हैं, ऑक्सफोर्ड की भी संज्ञा देते हैं।
उत्तर भारत के परिप्रेक्ष्य में अगर इसकी बात की जाए तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, ऑक्सफोर्ड की भी संज्ञा दे देते हैं। परिप्रेक्ष्य की जब बात की जाए तो बनारस विश्वविद्यालय आप भी जानते हैं ये 1916 में स्थापित हुआ है, खास करके मदन मोहन मालवीय के द्वारा। किसके द्वारा? मदन मोहन मालवीय की जब बात की जाए तो मदन मोहन मालवीय के द्वारा यह विद्यालय आपका स्थापित किया गया है। और इस विद्यालय की जब बात की जाए तो इस विद्यालय का परिप्रेक्ष्य ध्यान रखिएगा, क्योंकि बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की जब बात की जाए तो ये हमारे यूपी का पहला केंद्रीय विश्वविद्यालय माना जाता है। क्या है? बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की जब बात की जाए तो यह यूपी का पहला केंद्रीय विश्वविद्यालय के रूप में जाना जाता है। तो इस चीज को भी ध्यान रखिएगा। क्लियर। आगे की जब बात की जाए तो एक नाम आता है कि उत्तर प्रदेश में पहली बार कोई महिला वकील बनी, उनका नाम क्या था? उत्तर प्रदेश में पहली बार कोई महिला वकील बनी, उनका नाम क्या था? सरोजिनी नायडू, कार्नेलिया सोराबजी, जमुना देवी या फिर सर वाल्टर महागन। देखिए बल्टी मग्गा की जब बात की जाए तो बल्टी मग्गा क्या थे? हमारे यूपी के पहले राज्यपाल थे, ये तो आप भी जानते हैं। यूपी के पहले राज्यपाल की जब बात की जाए आपके अंग्रेजी शासन सत्ता के अंतर्गत 1921 में तो बल्टी मग्गा बनाए गए थे। लेकिन सरोजिनी नायडू की जब बात की जाए तो ये हमारी यूपी की क्या हो जाती है, पहली महिला राज्यपाल के रूप में जानी जाती हैं। और इसके बाद जो एक नाम आता है वो आता है कार्नेलिया सोराबजी के बारे में। कार्नेलिया सोराबजी की जब बात की जाए तो ये खासा ध्यान रखिएगा, यह यूपी के परिप्रेक्ष्य में, जब हम यूपी की बात करते हैं तो यूपी के परिप्रेक्ष्य में पहली महिला वकील के रूप में जानी जाती है। नाम होता है कार्नेलिया सोराबजी के रूप में। खासा नाम की जब बात की जाए तो कहा जा रहा है कि उत्तर प्रदेश में कागज का एक प्रमुख केंद्र हमें देखने को मिलता है। मतलब कागज का एक विशेष उत्पादन केंद्र हमारे यूपी में कहाँ स्थित है? सहारनपुर में, लखनऊ में, मुरादाबाद में या फिर आपके कानपुर में। आज कागज का अत्यधिक मात्रा में उत्पादन कहाँ पे देखने को मिलता है? कागज, कागज आप लोग भी जानते हैं, जिस पे आप लोग नोट करते हैं। बेसिकली अगर इस पद्धति की बात की जाए, हमारी यूपी में कागज के लिए एक जो लोकेशन फेमस है वो काफी जाना जाता है, जिसको हम कहते हैं हस्तनिर्मित कागज। हस्तनिर्मित कागज, हस्तनिर्मित कागज की जब बात की जाए तो ये कहाँ का फेमस है? तो ये आपके जलौन की धरती से देखने को मिलता है। और अभी आपने सुना होगा इसको हम लोग जीआई टैग भी दे चुके हैं। कागज की जब बात की जाए तो एक प्राकृतिक कागज आपने सुना होगा, प्राकृतिक कागज जिसको हम लोग क्या नाम देते हैं, भोजपत्र के रूप में जानते हैं। क्या कहा जाता है? भोजपत्र के रूप में जाना जाता है। भोजपत्र बेसिकली आपने देखा होगा कि ये पेड़ों के तनों को पतला पतला बना करके बनाया जाता है और कई बार पत्तियों का इस्तेमाल किया जाता है। खास करके इसके ऊपर जो हाथों से चीजें लिखी जाती थी पुराने समय में, उसको हम लोग पांडुलिपि के रूप में जानते हैं। पांडुलिपि, तो पांडुलिपि कोई विशेष संदर्भ नहीं था, पांडुलिपि बस एक ही संदर्भ था कि पुराने कागज पर, पुने, पुराने पत्तों पर, पुराने तने की पतली पतली जो पत्तियां होती थी उस पर हाथों से जो चीजें लिखी जाती थी उसको पांडुलिपि कहा जाता था।
आज हमारी यूपी की जब बात की जाए तो संयोग से जो कागज बनाया जाता है वो आपके सहारनपुर में अत्यधिक मात्रा में बनता है। हालांकि इसी सहारनपुर की जब बात की जाए तो इसी कारण से आपने सुना होगा हमारी यूपी में एक पल्प शोध संस्थान की जब बात की जाए तो यह भी आपको यहीं पर देखने मिलता है। पल्प मतलब आप भी जानते हैं जो कागज होता है तो कागज की लुद्दी बनाई जाती है जिसको हम पल्प कहते हैं, तो उसी लुद्दी को आधारित करते हुए एक विशेष शोध संस्थान यहाँ देख मिलता है। नाम होता है कि उत्तर प्रदेश के परिप्रेक्ष्य में पहली बार कोई विपक्ष नेता का नाम देखने को मिलता है और संयोग से वो महिला के रूप में होती हैं। सरोजिनी नायडू, कार्नेलिया सोराबजी, सुचेता कृपलानी या फिर सर वाल्टर मॉर्गन। यहां पर कौन सा सही जवाब हो जाएगा? पहली बार विपक्ष नेता के रूप में किसका हम नाम देख पाते हैं? तो नाम के रूप में अगर देखा जाए तो मिलता जुलता जो एक नाम दिख रहा है, अगर इसको देखा जाए तो ये सुचेता कृपलानी, क्योंकि बाद में आप भी जानते हैं कि बाद में ये क्या हो जाती हैं, बाद में यह यूपी की सीएम होती हैं। तो बाद में यूपी की सीएम की जब बात की जाए तो यूपी की सीएम के परिप्रेक्ष्य आपने सुना है कि पहली महिला के रूप में जानी जाती हैं जो यूपी की सीएम है। बाकी अगर देखा जाए तो सरोजिनी नायडू, अभी हमने चर्चा किया कि ये प्रदेश की पहली राज्यपाल के रूप में जानी जाती हैं। कार्नेलिया के बारे में अभी हमने देखा यूपी की पहली आपकी वकील हो जाती हैं। और बाल्टी मग्गा की जब बात की जाए तो यह अंग्रेजी सत्ता में पहली बार राज्यपाल की जब बात की जाए तो राज्यपाल के रूप में जाने जाते हैं। तो सुचेता कृपलानी की जब बात की जाए जो आगे चल करके देश की पहली महिला मुख्यमंत्री भी बनती हैं, खासा अगर देखा जाए तो शुरुआती दिनों में ये विपक्षी नेता के रूप में कार्य करती है। बेसिक अगर देखा जाए तो इनके पति का नाम ध्यान रखिएगा, कई बार परीक्षा में पूछा जाता है, जेबी कृपलानी। तो जेबी कृपलानी की जब बात की जाए तो जेबी कृपलानी क्या है, यह इनके पति हो जाते हैं। और खास करके आप कह सकते हो कि इनकी जो संकल्पना है वह विपक्षी पार्टी से इन्होंने शादी किया था। ये काफी चर्चा का विषय था क्योंकि जेबी कृपलानी की जब बात की जाए तो ये सीपीआई से संबंधित एक पार्टी थी, खास करके कम्युनिस्ट पार्टी, उससे संबंधित थे, जबकि सुचेता कृपलानी मुख्य रूप से कांग्रेस की एक धुरंधर नेता के रूप में जानी जाती थी। कहा जा रहा है कि बेतवा नदी पर आधारित है राजघाट बांध। राजघाट परियोजना की जब बात की जाए तो यह किस एक राज्य को इसमें और शामिल किया गया है? ये हरियाणा है, राजस्थान है, बिहार है या फिर आपका मध्य प्रदेश है। एक्चुअली आप भी जानते हैं सामान्यतः क्या होता है कि जो हमारे यहाँ पर बड़ी-बड़ी परियोजनाएं स्थापित की जाती हैं तो पहला तो मंतव्य होता है कि किसी परियोजना को किसी एक पैरेलल लोकेशन में स्थापित कर दिया गया, लेकिन दूसरा कंडीशन ये होता है कि किसी दूसरे राज्य को भी अगर उससे लाभ मिलता है तो उसको भी इसमें शामिल कर लिया जाता है। जैसे एक आपने नाम सुना होगा गंडक परियोजना, तो गंडक परियोजना हमारे यूपी को भी लाभ मिलता है, लेकिन वही नदी चाह के बिहार में जाती है तो बिहार को भी हमने शामिल कर लिया, तो इससे ये दो राज्यों की संयुक्त परियोजना। तो ऐसे हमारे यहाँ पर संदर्भ देख मिलते हैं। राजघाट परियोजना की जब बात की जाए, राजघाट परियोजना जो वर्तमान में हमारे यूपी में कहाँ स्थित है, तो आप भी जानते हैं ये झांसी जिले के अंतर्गत प्रमुख रूप से अवस्थित है।
हालांकि इसी के अलावा अगर देखा जाए तो इसी झांसी में आपने नाम सुना होगा किसके बारे में, माता टीला परियोजना के रूप में। माता टीला परियोजना के रूप में भी आपने नाम सुना होगा। माता टीला परियोजना जिसको हम लोग एक और नाम देते हैं, खास करके रानी लक्ष्मीबाई परियोजना। क्या बोलते हैं, रानी लक्ष्मीबाई परियोजना की जब बात की जाए तो इसका भी नाम यहाँ पर दिया जाता है। ठीक है, तो रानी लक्ष्मीबाई परियोजना, माता टीला परियोजना, ये प्रमुख रूप से मिलता है। लेकिन राजघाट बांध परियोजना की जब बात की जाए जो झांसी में स्थित है, तो इससे लाभान्वित कौन होता है, तो खासा ध्यान रखिएगा मध्य प्रदेश, क्योंकि नदी जो निकलती है बेतवा नदी, बेतवा नदी बेसिकली निकलती है आपके मध्य प्रदेश से, तो मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश इन दोनों को क्या होता है, लाभ मिलता है। ठीक है, आगे की जब बात की जाए तो कहा जा रहा है कि इसे एक परियोजना उत्तर प्रदेश, बिहार और नेपाल के मध्य में आपको दिख मिलता है। कौन सी ऐसी परियोजना है जो यूपी, मध्य प्रदेश और बिहार के बीच आपको दिख मिलती है? देखिए अभी इसके बारे में हमने चर्चा किया, कौन सी नदी हो जाएगी, तो सीधे शब्दों में गंडक नदी, क्योंकि गंडक की जो संकल्पना है ये नेपाल से निकलती है और जब ये नेपाल से निकलती है तो उस दशा में क्या होता है, इसको हम लोग शालिग्रामी नाम देते हैं। शालिग्रामी की जब बात की जाए तो शालिग्रामी नाम से क्या जाना जाता है, इस नदी को नाम दिया जाता है शालिग्रामी। इसको पहाड़ी लोकेशन में और साथ ही साथ इसको क्या नाम देते हैं, नारायणी भी नाम दिया जाता है। तो पहाड़ों पे जब रहती है तो उस टाइम पे इसको शालिग्रामी कहते हैं और जैसे मैदान में आती है तो इसका नाम नारायणी हो जाता है। लेकिन यही नदी आगे चलते चलती आपके यूपी में जब प्रवेश करती है तो उस दशा में क्या हो जाता है, इसका नाम गंडक हो जाता है। हालांकि यूपी की जब बात की जाए तो यूपी में बहुत ज़्यादा इसका विस्तार नहीं है। यूपी में केवल दो जिले ध्यान रखिएगा, एक है महाराजगंज, वहां पर थोड़ी बहुत इसकी संकल्पना है और थोड़ा सा हिस्सा जो है वो आपके कुशीनगर में मिलता है। तो महाराजगंज और कुशीनगर की बात क्या करती है, यह आपके बिहार में प्रवेश कर जाती है। तो इस तरीके से बिहार में प्रवेश करते हुए इसका नाम बेसिकली देखने मिलता है गंडक परियोजना। तो यह यूपी, बिहार और नेपाल इन सबकी संयुक्त रूप से एक परियोजना के रूप में जानी जाती है। नाम आता है कि नरौरा परमाणु शक्ति परियोजना का निर्माण निम्नलिखित में से कहां पर किया गया है। आज यूपी की जब बात की जाए तो यूपी में नरौरा नाम का जो एक संयंत्र है वह कहां से देखने को मिलता है? ये मिर्जापुर पिपरी से संबंधित है, ये झांसी बेतवा से संबंधित है, ये मिर्जापुर देवप्रयाग से संबंधित है, या फिर ये बुलंदशहर नरौरा से संबंधित आपको देखने मिलता है। कौन सा लोकेशन इस परिप्रेक्ष्य में आपको देखने को मिलता है? आज यूपी की जब बात की जाए तो यूपी में नरौरा परमाणु संयुक्त परियोजना बेसिक अगर देखा जाए तो इसका संबंध किससे होगा, तो नरौरा आप भी जानते हैं हमारी यूपी के परिप्रेक्ष्य में जब हम बात करते हैं एकमात्र परमाणु रिएक्टर को लेकर के, तो एकमात्र परमाणु जो संयंत्र है वो संयोग से हमारी यूपी में प्रमुख रूप से आपको मिलता है। और इसकी जो अवस्थिति होती है वह कहाँ पे स्थित है, तो यह आप भी जानते हैं, यह बुलंदशहर नाम का जिला जो है वहां पे एक लोकेशन पड़ता है नरौरा। तो बुलंदशहर नाम के जिले में नरौरा नाम के स्थिति में क्या होता है, हमारी यूपी का एकमात्र परमाणु संयंत्र है। हालांकि यूपी के ही एक शहर के नाम पे एक और नाम ध्यान रखिएगा, गोरखपुर का नाम, क्योंकि गोरखपुर आपने परमाणु संयंत्र के बारे में सुना होगा। तो गोरखपुर परमाणु संयंत्र कहाँ से संबंधित है, ये ध्यान रखिएगा। गोरखपुर परमाणु संयंत्र जो है वह यूपी में नहीं पड़ता है, बल्कि ये हरियाणा में स्थित है।
हरियाणा में गोरखपुर परमाणु संयंत्र आपको देखने मिलता है। बाकी हमारी यूपी में एकमात्र जो है वह आपके नरौरा परमाणु रिएक्टर के रूप में कहाँ पर, बुलंदशहर जिले में देखने मिलता है। वैसे बुलंदशहर की जब बात की जाए तो यहाँ पे आपने खुर्जा का नाम सुना होगा, क्योंकि खुर्जा को हम लोग क्या कहते हैं, सिरेमिक सिटी भी कहते हैं। सिरेमिक सिटी की जो संज्ञा दी जाती है वह आज हम लोग क्या कहते हैं, खुर्जा को कह देते हैं। वैसे नरौरा से ही एक नाम याद आता है किसके परिप्रेक्ष्य में, खासा जब हम यूपी की बात करें और यूपी के परिप्रेक्ष्य में एक संदर्भ आपने सुना होगा, हमारे यहाँ पर एकमात्र तेल रिफाइनरी, तो इसका भी नाम ध्यान रखिएगा क्योंकि यह भी इकलौती है। एकमात्र तेल रिफाइनरी की जब बात की जाए तो यह कहाँ पे देखने मिलती है, तो एकमात्र तेल रिफाइनरी का जो संदर्भ है वह आपके मथुरा में देखने मिलता है। आज के मथुरा की जब बात की जाए तो मथुरा में एकमात्र तेल रिफाइनरी आपको देखने मिलती है। नाम आता है कि उत्तर प्रदेश में वनों के वैज्ञानिक प्रबंधन के लिए हमने क्या किया, पहली बार एक कार्य योजना वन विभाग की स्थापना करी, और यह कब आपको देखने मिलता है। मतलब सीधे शब्दों में कहा जाए तो हमारी यूपी का वन विभाग कब स्थापित किया गया। वन विभाग का मतलब क्या था, वन विभाग का मतलब था कि देखो जंगल तो हमारे यहाँ पे बहुत पहले से विद्यमान थे, लेकिन उस जंगलों का देखभाल करना, उस जंगलों को कैसे और सुदृढ़ अवस्थिति प्रदान की जाए, उसके लिए इस पहलू को लॉन्च किया गया ताकि एक वैज्ञानिक मैनेजमेंट, वैज्ञानिक प्रबंधन क्या किया जा सके, यहाँ पर देखने को मिल पाए। और इस पहलू की जब बात की जाए तो ये वन विभाग हमारे यहाँ पर 1909 में स्थापित हुआ, 1974 में, 1854 में या फिर आपके 1896 में। तो नाम से ही पता चला है वन विभाग हमारे यहाँ पर बाद में ही आपके स्थापित किया गया होगा, जब अंग्रेज चले गए होंगे। तो ये संकल्पना होती है 1974 में। कब? 1974 की जब बात की जाए तो यूपी का वन विभाग आपका स्थापित किया जाता है। ठीक है, वन विभाग की जब बात की जाए तो वन विभाग की स्थापना की जाती है। हालांकि वनों की जब बात की जाए तो उसके संदर्भ में एक चीज और ध्यान रखिएगा, आज यूपी में जो वन रिपोर्ट बताती है, 17वीं वन रिपोर्ट, वो ये बताती है कि हमारी यूपी में करीब करीब जो वनों की मात्रा है वह कितनी है, तो वह हो जाती है 6.15%। और इस वनों की मात्रा के अनुसार अगर देखा जाए तो हमारी यूपी का जो सोनभद्र नाम का जिला है वहां पर सर्वाधिक मात्रा में वन पाए जाते हैं। जबकि हमारी यूपी की जब बात की जाए तो आपने भदोही नाम सुना होगा, भदोही में सबसे कम मात्रा में वन पाए जाते हैं। और वनों की जब बात की जाए तो एक नाम और ध्यान रखिएगा, सहारनपुर जिले का नाम, क्योंकि सहारनपुर में क्या होता है, वनों के अंतर्गत जो उसकी दूरी होती है, जो उसका एरिया होता है, उसमें विस्ती भी देखने को मिलती है। तो विस्तार आपके सहारनपुर से संबंधित होता है। वैसे वनों के परिप्रेक्ष्य आपने सुना होगा, आंध्र प्रदेश ने क्या किया है, अभी हाल फिलहाल के आंकड़ों में सर्वाधिक वृद्धि अर्जित की है। अगर यहीं पर देखा जाए तो आपने मणिपुर का नाम सुना होगा। मणिपुर के अलावा अगर देखा जाए तो एक नाम और आप जानते हैं, मिजोरम। तो मिजोरम सबसे ज्यादा क्या है, परसेंटेज वन को लेकर के वैल्यू देखने मिलता है। मिजोरम के अलावा आपने मध्य प्रदेश का नाम सुना होगा, मध्य प्रदेश में आज सर्वाधिक मात्रा में वन पाए जाते हैं। और हरियाणा की जब बात की जाए तो हरियाणा का नाम ध्यान रखिएगा, जहां पर सबसे कम मात्रा में वन पाए जाते हैं। तो इन सारी संकल्पनाओं का आधार बेसिकली एक नाम आता है कि उत्तर प्रदेश में संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम के अंतर्गत चलाई जाने वाली वन परियोजना कौन सी होती है।
आधुनिक अग्निशमन परियोजना, वन रक्षण परियोजना, वन्य विकास परियोजना या फिर आधुनिक वृक्षारोपण परियोजना। हमारे यहाँ पर संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम, संयुक्त राष्ट्र मतलब आप कह सकते हो कि यूएनडीपी की जब बात की जाए तो यूएनडीपी के माध्यम से यह प्रोग्राम चालू किया जाता है। यूएन के बारे में तो आप भी जानते हैं, संयुक्त राष्ट्र। तो संयुक्त राष्ट्र के परिप्रेक्ष्य में उनकी एक परियोजना होती है डेवलपमेंट प्रोग्राम के अंतर्गत, तो इसको आपका चालू किया जाता है। तो उसका नाम क्या होता है? तो ये होता है आधुनिक अग्निशमन परियोजना। ये किसके माध्यम से डेवलप की जाती है? यूएनडीपी के माध्यम से। तो यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम की जब बात की जाए तो उन्होंने कहा कि देखो हमारे यहाँ पर एक काम करो, काम क्या करो कि हमें जो जंगल में आग लगती है उनको रोकना है, जंगल की आग को रोकना है। क्योंकि सीधे शब्दों में देखो भाई, हम पौधा लगाते चले जा रहे हैं, पौधा लगाने में कोई दिक्कत नहीं, लेकिन पौधा बचाना सबसे बड़ी बात है। सीन क्या होता है कि हमने पौधा लगा दिया और पौधा तैयार कितने दिन में होता है? 10 साल, 20 साल, 50 साल लग जाते हैं उसे तैयार होने में। लेकिन जंगल की एक मामूली सी चिंगारी क्या करती है, ऐसे हजारों लाखों पौधों को क्या करती है, विनष्ट कर देती है। तो हमें एक मुख्य काम करना है कि पौधे ना लगाएं बेशक, लेकिन जो पौधे हैं उनको सुरक्षित तो रख पाएं। इसके लिए क्या किया जाता है कि आधुनिक रूप से अगर कहीं जंगल में आग वगैरह लगती भी है किसी कारण से, तो कम से कम नुकसान हो, इस बात पे हमें थोड़ा ज्यादा ध्यान हो देना होगा। तो पौधे को सुरक्षित करने के लिए आधुनिकतम अग्निशमन परियोजना जो तकनीकी होती है उसको अप्लाई करने के लिए यूएनडीपी के द्वारा जंगल की आग को यहाँ पर क्या किया जाए, रोका जाए, उसके लिए इसको नाम दिया गया। वैसे जंगल की आग की जब बात की जाए फायर ऑफ फॉरेस्ट के रूप में, तो एक पुष्प ध्यान रखिएगा जिसके बारे में आप सदैव जानते हैं, पलास। पलास फूल की जब बात की जाए जो संयोग से हमारे यूपी का राजकीय फूल भी माना जाता है, इसको हम फायर ऑफ फॉरेस्ट के रूप में जानते हैं, क्योंकि पलास की फूल क्या होती है, सूख जाती है तो इसकी पंखुड़ियां जमीन पर गिर जाती हैं और यही सूखी हुई पंखुड़ियां एक बार आग पकड़ लेती हैं तो पूरे जंगल में समूचा आग भी लग जाता है। ठीक है, नाम आता है कि उत्तर प्रदेश में वनों की बात की जाती है तो वनों को हमने वन संपदा के परिप्रेक्ष्य में उपयोग का अधिकार किसे दे पाते हैं। मतलब अगर देखा जाए तो हमारे यहाँ पर वनों को खास करके उपयोग करने के लिए अगर देखा जाए तो यह उपयोग करने का जो एक अधिकार है वह हम किसको देते हैं। सबसे पहली बात तो ये ध्यान रखिएगा, आज वनों की जब बात की जाए तो वनों को हम कितनी कैटेगरी में डिवाइड करते हैं, तो छह अलग-अलग कैटेगरी में डिवाइड करते हैं। अगर हम वनों का प्रशासनिक वर्गीकरण करें, प्रशासनिक मतलब सरकारी स्वरूप में अगर इसका हम वर्गीकरण करें तो हम वनों को छह प्रमुख भागों में देख पाते हैं। कौन-कौन से भाग होते हैं, तो पहला होता है संरक्षित वन। संरक्षित वन, संरक्षित वन मतलब जो किसी के संरक्षण में रखा गया है, और संरक्षण में रखने का मतलब उसको हमने दे दिया है कि भैया रखो अपने पास, इसका जो उत्पाद होगा वो लेते रहना, लेकिन जंगल सुरक्षित रहे। जैसे आपकी कोई गाय होती है गांव में, अक्सर आपने देखा होगा कहीं आप बाहर जाते हैं तो किसी पड़ोसी को सौंप देते हैं, तो उससे मिलने वाला दूध पड़ोसी खाएगा, लेकिन गाय आपकी सुरक्षित रहेगी, ये पड़ोसी की जिम्मेदारी होती है। तो संरक्षित वन। एक होता है आरक्षित वन।
आरक्षित वन, आरक्षित वन का मतलब क्या होगा कि यहाँ पर ये पूरी तरीके से आपके अधिकार में होगा, यहाँ पर कोई हस्तक्षेप नहीं होगा। जैसे मान लेते हैं सरकार ने इसको आरक्षित कर दिया है, इसका मतलब ये रिजर्व है, यहाँ पर कोई नहीं आएगा। सरकार अब वहाँ शहद टपक रहा है, आम गिर रहा है, पकनारी फेंका जा रहा है, कोई मतलब नहीं आपसे, वहाँ पर आपका तनिक भी कोई मतलब नहीं होगा। ना वहाँ लकड़ी लेने जा सकते, ना शहद लेने जा सकते, ना उस जंगल में आपका प्रवेश होगा। ये पूरी तरीके से रिजर्व है। रिजर्व के अलावा अगर देखा जाए तो फिर एक आता है जिसको हम कहते हैं सार्वजनिक वन। सार्वजनिक वन, सार्वजनिक वन का संदर्भ क्या होता है? सार्वजनिक वन ऐसा वन होता है जो लगाया तो जाता है सरकार के द्वारा और होता भी है सरकारी जमीन पे, लेकिन हक जो होता है वो सबका होता है, सरकार का भी होता है और आपका भी होता है। तो ये सार्वजनिक जमीन जैसे स्कूल हो गया, सड़क के किनारे हो गए, आपके नदी तालाब पोखर नहर के किनारे, तो ऐसे वनों को हम सार्वजनिक वन के रूप में जानते हैं। फिर इसके अलावा एक वन आता है जिसको हम कहते हैं राजकीय वन। राजकीय वन, राजकीय वन का मतलब क्या होता है? राजकीय वन की जो संकल्पना होती है वो सीधे शब्दों में यूं होता है, एक ऐसा वन जिसको पूरी तरीके से राज्य सरकार ने क्या किया है, यहाँ पर आप कह सकते हो कि घोषित कर रखा है और ये राज्य सरकार की देखरेख में होती है, तो इसका नाम देख मिलता है। और एक नाम होता है जिसको हम कहते हैं निजी वन। निजी वन का संदर्भ क्या होता है? निजी वन का संदर्भ होता है कि जैसे मान लेते हैं हमारे पास जमीन है, हमने क्या किया, अपने गांव घर में एक अच्छी खासी बगीचे को रोप दिया, तो ये निजी वन कहलाता है। तो इस तरीके से अलग अलग वनों की संकल्पना आपको मिलती है, संरक्षित वन, आरक्षित वन, सार्वजनिक वन, राजकीय वन, निजी वन। इवन इसी परिप्रेक्ष्य में एक वन और आता है जिसको हम कहते हैं अवर्गीकृत वन। अवर्गीकृत का संदर्भ क्या है? जिसको ना हमने संरक्षित किया ना हमने क्या किया, आप कह सकते हो कि आरक्षित किया। तो एक ऐसा वन भी है हमारे पास जो ना तो आरक्षित है ना तो संरक्षित है, उसको हम अवर्गीकृत कहते हैं। तो इस तरीके से छह कैटेगरी के वन हमें अपने यहाँ पर देख मिलते हैं। अब इन्हीं वनों को देख रेख करने का, इनका उपयोग करने का अधिकार, ये सारी चीज़ें जो सम्मिलित करनी है उसको करने का अधिकार जो दिया गया है वह किसे दिया गया है? तो यह उत्तर प्रदेश वन निगम को दिया गया है कि संबंधित जो वन है, जंगल से जो लकड़ी मिलती है, जो इसके उत्पाद मिलते हैं, शहद वगैरह, उन सब का आप क्या करिए, यहाँ पर प्रयोग करिए और कैसे कैसे इसको रेगुलेट करना है, कैसे इसकी सुरक्षा करनी है, उसकी पूरी जिम्मेदारी आपके वन निगम के पास आपको दिख मिलती है। ठीक है, एक नाम आता है कि उत्तर प्रदेश के परिप्रेक्ष्य में सांस्कृतिक परंपरा के परिप्रेक्ष्य में पूरन भगत, ये नाम आपने सुना होगा। पूरन भगत पहलू की जब बात की जाए तो ये संबंधित देख मिलता है। ये लोकनृत्य होता है, ये नृत्य नाटिका होती है, ये लोकगीत होता है, या फिर इनमें से कोई नहीं। पूरन भगत, पूरन भगत की जब बात की जाए तो ये संकल्पना हमें देखने को मिलती है। आज पूरन भगत की जब बात की जाए तो इसका संबंध हमें किस एक पर्याय से संबंधित देखने को मिलता है। पूरन भगत बेसिकली अगर देखा जाए तो पूरन भगत के बारे में खासा ध्यान रखिएगा। ये जो संबंध आपको मिलता है तो ये हमारी यूपी के परिप्रेक्ष्य में क्या है, एक विशेषता है, लोकगीत के रूप में जानी जाती है। खासा अगर देखा जाए तो हमारे यूपी के परिप्रेक्ष्य में जब आप पश्चिमी यूपी की तरफ आएंगे तो वहां पर इसका आयोजन किया जाता है लोकगीतों के परिप्रेक्ष्य में। जैसे आपने रागड़ी के बारे में सुना है, रागड़ी के अलावा अगर देखा जाए जैसे आपने यहाँ पे ढोला मारू के बारे में सुना है, ढोला मारू, उसी तरीके से आपका पूरन भगत भी यहीं पश्चिमी यूपी से देखने को मिल जाता है। पश्चिमी यूपी की जब बात की जाए तो पश्चिमी यूपी में ये सारे नाम प्रमुख रूप से देखने को मिल जाते हैं, जो प्रमुख रूप से क्या होते हैं, आपके लोकगीतों के अंतर्गत प्रमुखता से देखने को मिल जाते हैं। साथ ही साथ अगर देखा जाए, चूंकि लोकगीत की बात की गई तो जैसे लोकगीत में आपने ब्रजमंडल में सुना होगा किसके बारे में, होरी गीत के बारे में, होरी गीत या फिर जिसको हम लोग क्या कहते हैं, फाग गीत कहते हैं। इवन आपने यहीं पर रास गीत के बारे में सुना होगा। लोकगीतों की जब बात की जाए, जैसे आपने पूर्वांचल में कजरी का नाम सुना है, कजरी के अलावा सोहर का नाम सुना है, सोहर के अलावा पचरा का नाम सुना है। ये कुछ आपके क्या हो जाते हैं, विशेषतः अलग-अलग क्षेत्रों के लोकगीत आपको देखने को मिल जाते हैं। ठीक है, नाम की जब बात की जाए तो एक नाम आपने सदैव सुना होगा, बिरहा आल्हा रसिया। इन लोकगीत की जब बात की जाए तो इन लोगों का संबंध हमें देखने को मिलता है, बिरहा आल्हा रसिया। बिरहा के बारे में तो आप भी जानते हैं, बिरहा कहाँ से संबंधित है, यह पूर्वी संबंधित है, पूर्वांचल से संबंधित आपको देखने मिलता है। आल्हा की जब बात की जाए तो आल्हा का संबंध कहाँ से है, तो आल्हा उदल आपने कई बार सुना होगा, महोबा से इसका संबंध प्रमुख रूप से देखने मिलता है। और रसिया की जब बात की जाए तो रसिया का संबंध कहाँ से है, यह रासलीला के परिप्रेक्ष्य में आप कह सकते हो कि आपका जो ब्रजमंडल है वहां से इसका संबंध होता है। तो मुख्य रूप से अगर देखा जाए तो ये लगभग यूपी के प्रमुख हिस्से होते हैं और यूपी में ही क्या होता है, यह अलग-अलग प्रकार के आपके लोकगीतों का गायन यहाँ किया जाता है। तो बिरहा पूर्वांचल में, आल्हा रास खास करके ब्रजमंडल में, और यहीं पर देखा जाए तो आल्हा का संबंध आपके महोबा से। ठीक है, बेसिक अगर देखा जाए तो एक नाम आता है कि उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर की जब बात की जाए तो यहाँ पर आदिवासियों के द्वारा कौन सा नृत्य आयोजित किया जाता है। एक्चुअली यूपी की जो श्रृंखला है, यूपी में कई सारे प्रकार के नृत्य वगैरह आयोजित किए जाते हैं और इन्हीं नृत्यों की जब बात की जाए तो एक नृत्य होता है यहाँ के आदिवासियों के द्वारा जो संयुक्त आपके यूपी के मिर्जापुर जिले में आयोजित किया जाता है। वैसे अगर देखा जाए तो हमारे यहाँ पर जितने भी प्राचीन प्रकार के लोक नृत्य वगैरह होते हैं, अगर हम थोड़ा सा इनको आधार दें तो हम कह सकते हैं कि अधिकतर मात्रा में आपके आदिवासियों के द्वारा ही आयोजित किए जाते हैं। अधिकतर जो आपके लोक नृत्य हैं वो आपके आदिवासियों के द्वारा ही आयोजित किए जाते हैं, क्योंकि मुख्य व्यक्ति जो हो गया है वो क्या करता है, डीजे वाले बाबू मेरा गाना बजा दीजिए। ठीक है, तो आज के परिप्रेक्ष्य में हम लोग तो नागिन डांस, जनरेटर्स डांस, चिड़िया डांस, कुत्ता डांस, बिल्ली डांस करते हैं। और ख़ास करके अगर देखा जाए तो वही पवन सिंह का एक गाना जिसमें आप कहते हो कि कमरिया करे लॉपो लॉप लॉलीपॉप लागे लो, तो जब तक ये गाना ना बजे तब तक आपका मानक पूरा नहीं होता है। तो ये आधुनिकतम चीज़ें हैं जिसका मुख्य धारा से कोई लेना देना नहीं है। लेकिन जो हमारे यहाँ पर एक सांस्कृतिक विविधता है, जो उस पहलू को लेकर के अभी भी हमारे यहाँ पर विद्यमान है, अगर उसकी बात की जाए तो वो अभी भी हमारे यहाँ पर कुछ एक आदिवासी समाज जो होते हैं, जो जंगलों में रहते हैं, जो प्रकृति से अपने आप को खुद को निकट मानते हैं, उनके द्वारा ये किया जाता है। तो यह प्रमुख रूप से आपको मिलता है। तो किस एक परिप्रेक्ष्य की जब बात की जाए मिर्जापुर के, तो मिर्जापुर में आपने सुना होगा यहाँ पर एक नृत्य होता है कर्मा नृत्य। कर्मा नृत्य हमने बताया है एक जाति होती है जिसका नाम है खैरवार।
या जिसको हम लोग क्या कहते हैं, खरवार के रूप में जानते हैं। तो खैरवार या खरवार जनजाति की जब बात की जाए तो उसके द्वारा कर्मा नृत्य आपका आयोजित किया जाता है। वैसे देवी नृत्य की जब बात की जाए तो ये किससे संबंधित है, तो ये हमारे यहाँ पर बुंदेलखंड में होता है, जहाँ पे आपने सुना होगा कि एक देवी बीच में खड़ी कर दी जाती है और उसके चारों ओर क्या करते हैं लोग, नाचते गाते हैं। छपेली नृत्य आप भी जानते हैं, ये हमारे तनी पश्चिमी यूपी की जब बात की जाए, जो उत्तराखंड से लगा क्षेत्र होता है, वहां पर एक हाथ में रुमाल और एक हाथ में दर्पण लेकर के ये लोग नृत्य आयोजित करते हैं। पाई डंडा के बारे में आप कह सकते हो कि जैसे गुजरात का डांडिया नृत्य होता है, उस गुजरात के डांडिया नृत्य के आधार पर आपका पाई डंडा नृत्य आपके खास करके ब्रजमंडल में देखने मिलता है। ठीक है, आगे की जब बात की जाए तो उत्तर प्रदेश में प्रसिद्ध एक व्यक्ति हैं जिनका नाम है अच्छन महाराज, एक व्यक्ति हैं शंभू महाराज। अगर इनकी बात की जाए तो कथक नृत्य कला की शैली के रूप में इनका नाम देखने को मिलता है। तो इन्होंने कौन सी शैली को प्रमोट किया, ये बड़ा ख्याल के रूप में प्रमोट किया, सैनिया घराना के रूप में प्रमोट किया, लखनऊ घराने के रूप में प्रमोट किया, या फिर आपके टप्पा गायकी से संबंधित ये माने जाते हैं। अच्छन महाराज, शंभू महाराज की जब बात की जाए तो कथक नृत्य से ये तो संबंधित है, ये तो आप भी जानते हैं कहाँ से संबंधित है, ये लखनऊ घराने से संबंधित है। लेकिन इन्होंने कौन सा एक विशेषतः डेवलपमेंट किया, तो इस पहलू की जब बात की जाए तो सीधे शब्दों में लखनऊ घराने से संबंधित है कथक नृत्य शैली से आपके अच्छन महाराज और फिर आपके शंभू महाराज, तो लखनऊ घराने से इनका नाम देखने को मिल जाता है। हमारे यहाँ पर कथक की जब बात की जाए तो खासा ध्यान रखिएगा, यूपी की क्या हो जाती है, यूपी की एकमात्र जब हम लोग बात करते हैं शास्त्रीय नृत्य शैली, शास्त्रीय नृत्य शैली की जब बात की जाए तो शास्त्रीय नृत्य शैली के रूप में इसका नाम प्रमुख रूप से देखने को मिल जाता है। तो शास्त्रीय नृत्य शैली के रूप में इसका नाम खासा ध्यान रखिएगा। उत्तर प्रदेश की कौन सी जनजाति उपजाति हमारे यहाँ पर कठरिया, डिगोरा और राणा इसके रूप में देखने मिलती है। मतलब यूपी की जब बात की जाए तो यूपी में ऐसी कौन सी जनजाति है जिसकी कुछ उपजातियां हमें देखने को मिलती हैं, कठरिया है, डिगोरा है, राणा है, ये इनकी उपजाति होती है। नाम होता है बुक्सा, थारू, माहीगीर या फिर आपके खरवार। तो इस जनजाति के नाम की जब बात की जाए तो इस जनजाति का नाम क्या होता है, तो खासा ध्यान रखिएगा थारू जनजाति। थारू जनजाति जिसके बारे में आपने सुना होगा, सदैव बताया जाता है कि जो थार का रेगिस्तान लोकेशन है वहां पर ये निवास करने वाली एक घुमंतु प्रजाति के कह सकते हो कबीले के रूप में जाने जाते हैं। और घुमंतु कबीले के रूप में अगर देखा जाए तो इनका संबंध यहाँ से देखने मिलता है। बहरहाल इनकी जब बात की जाए तो इसके परिप्रेक्ष्य में एक नाम और ध्यान रखिएगा, अगर इनकी बात की जाए तो ये आज यूपी के परिप्रेक्ष्य में तराई जो लोकेशन है, तराई की जो अवस्थिति है वहां पर निवास करते हैं। बेसिक अगर देखा जाए तो थारू लोगों का संदर्भ ध्यान रखिएगा, यूपी की आज सबसे बड़ी जनजाति समूह के रूप में मानी जाती है। क्या होती है? सबसे बड़ी जनजाति समूह की जब बात की जाए तो सबसे बड़ी जनजाति समूह आज अगर हम किसी को नाम देते हैं यूपी में तो यह किसे नाम दिया जाता है, तो यह संयोग से आपके थारू जनजाति को नाम दिया जाता है। ठीक है, संकल्पनाओं की जब बात की जाए तो थारू जनजाति को शिक्षित करने के लिए हमारे यहाँ पर एक महाविद्यालय स्थापित किया गया है।
थारू जनजाति, इनको पढ़ाने लिखाने के लिए एक विशेष विद्यालय आपका स्थापित किया गया है। कहाँ पे स्थापित है? राज्य सरकार इनके विशेष कार्य करती है। जैसे एक नाम आपने सुना होगा, थारू विकास परियोजना। थारू विकास परियोजना की जब बात की जाए तो ये हमारे यहाँ पर राज्य सरकार के द्वारा शुरू किया गया है और इसका संबंध देखा जाए तो ये कब, तो ये आपके 2 अक्टूबर सन 1980 को चालू किया गया। पर्याय क्या था अगर इसकी बात की जाए तो इसका संबंध था कि थारुओं का हमें डेवलपमेंट करना है और इसी परिप्रेक्ष्य में देखा जाए तो थारू के लिए खासा ध्यान रखिएगा। आप थारू की जब बात की जाए तो थारू जनजाति के लिए जैसे ये परियोजना चालू की गई है उसी तरीके से इनके लिए एक महाविद्यालय स्थापित किया गया है। कहाँ पे स्थापित है? तो ये लखीमपुर जिले में देख मिलता है। थारू जनजाति की जब बात की जाए तो इनका नाम ध्यान रखिएगा क्योंकि इनके माध्यम से विवाह भी आपने सुने होंगे, जिसमें एक विवाह काफी फेमस होता है, विधवा विवाह। विधवा विवाह की जब बात की जाए तो विधवा विवाह आपको प्रमुख रूप से मिलता है और इसी टाइम पे क्या किया जाता है आप भी जानते हैं, लठ भरवा भोज खिलाया जाता है। तो लठ भरवा भोज आपके विधवा विवाह के टाइम पे खिलाया जाता है। और विवाह के परिप्रेक्ष्य में अगर देखा जाए तो एक नाम और आपने सुना होगा, पक्की पोढ़ी। पक्की पोढ़ी का जो संबंध होता है वो किससे संबंधित होता है? तो पक्की पोढ़ी का संबंध होता है कि जब सामान्य विवाह आपकी पुख्ता हो जाए, कंफर्म हो जाए तो उस टाइम पे। और विवाह की जब बात की जाए तो इनके यहाँ एक विवाह और आपको मिलता है, खास करके बदला विवाह। बदला विवाह की जब बात की जाए तो ये आपको यहाँ पर देख मिलता है। हमें लगता है एकता कपूर यहीं गई थी क्योंकि उसे भी पता ना एक विवाह ऐसा भी एक सीरियल ही उसने बना रखा है। तो यहाँ पे कई सारे प्रकार के विवाह होते हैं। एकता कपूर यहीं गई थी तभी उसे सीख मिली है। ठीक है, किसकी हम बात करें, यहाँ पे एक बात की जा रही है कि उत्तर प्रदेश में कौन सी जनजाति बिजनौर के ग्रामीण क्षेत्रों में निवास करती है। बिजनौर जिले के अंतर्गत गांव क्षेत्र का जो लोकेशन है वहां पे निवास करती है। वैसे तो आप भी जानते हैं आज जनजाति की जब बात की जाए तो जनजाति की जो कुल संख्या होती है हमारी यूपी के परिप्रेक्ष्य में वह क्या होती है, बारह होती है। आज यूपी में कुल बारह जनजातियां पाई जाती हैं, जिसके परिप्रेक्ष्य आपने सुना होगा पहली बार जो घोषित किया गया था पांच जनजातियों को, वह आपके उन्नीस सौ सड़सठ में घोषित किया गया। और यहीं पर अगर देखा जाए तो इसका दूसरा चरण आपने देखा होगा कि यहाँ पर दस जातियों को ऐड किया गया। कब ऐड किया गया? तो ये आपके दो हज़ार तीन में। तो दो हज़ार तीन में दस जातियों को ऐड किया गया और दो हज़ार, सॉरी, उन्नीस सौ सड़सठ में पांच जातियों को ऐड किया गया। लेकिन आप भी जानते हैं कि जैसे उत्तराखंड नया राज्य बना तो तीन जनजातियां क्या हो गई, उत्तराखंड में चली गई। तो वर्तमान में आज हमारी यूपी में क्या होता है, केवल केवल बचती जो है वो आपकी तीन, तो इस तरीके से तीन, दो वो और ये दस, कुल मिला के बारह हो जाती है। अर्जुन मुंडा का नाम खासा ध्यान रखिएगा क्योंकि वर्तमान में क्या है, ये आपके जनजातीय मंत्री के रूप में जाने जाते हैं। परिपेक्ष्य की जब बात की जाए तो आपने बिरसा मुंडा का भी नाम सुना होगा। बिरसा मुंडा की जब बात की जाए तो इनको हम किस रूप में जानते हैं, इसको हम जनजाति भगवान के रूप में जानते हैं। और पंद्रह नवंबर का दिवस ध्यान रखिएगा क्योंकि इसको हम किस रूप में जानते हैं, जनजातीय गौरव दिवस के रूप में आयोजित करते हैं। अब इस नाम की जब बात की जाए तो यहाँ पे कौन सी जाति हो जाएगी, तो बुक्सा का नाम ध्यान रखिएगा। बुक्सा बिजनौर के गांव क्षेत्र में निवास करती है। ठीक है, बाकी अगर देखा जाए तो एक नाम ध्यान रखिएगा कि खरवार नाम की जो जनजाति है वह यूपी के किस जिले में निवास करती है।
खरवार नाम की जनजाति की जब बात की जाए तो ये यूपी के किस एक जिले में निवास करती है? बरेली में, मिर्जापुर में, मेरठ में या फिर आपके कानपुर में। खरवार की संकल्पना, सबसे पहली बात तो ये ध्यान रखिएगा। आज यूपी की जब बात की जाए तो यूपी में इनका निवास स्थल कहाँ से होगा, तो सीधे शब्दों में अगर कहा जाए तो ये मिर्जापुर का जो लोकेशन है। क्यों? क्योंकि इनकी जब बात की जाए तो मान्यता के अनुसार बताया जाता है कि जो पलामू का पठार है, इसी पलामू के पठार के लोकेशन से इनकी क्या होती है, अवस्थिति कंफर्म होती है। और पलामू के पठार के परिप्रेक्ष्य में अगर देखा जाए तो इनके बारे में और एक चीज ध्यान रखिएगा, माना जाता है कि ये खैर नाम का जो पौधा होता है, उस खैर नाम के पौधे से मिलने वाला खास करके जो कत्था होता है, उसी कत्थे का क्या करते हैं, ये व्यापार करते हैं। तो कत्थे का व्यापार करने के लिए इनका नाम बेसिकली देखने को मिलता है। पलामू के पठार अवस्थिति से संबंधित होता है और इसी कारण से इनको हम क्या बोलते हैं, अपने यहाँ पे दो नाम दिया जाता है। कई बार खैर पौधे से खरवार नाम दिया जाता है और कई बार सामान्य शब्द में खरवार भी इन्हें नाम दिया जाता है। आप भी जानते हैं ये लोग क्या करते हैं, कत्थे का व्यापार करते हैं, कत्थे का व्यापार करते हैं। और इन्हीं के माध्यम से हमने पीछे बताया था कर्मा नृत्य का आयोजन। तो कर्मा नृत्य की जब बात की जाए तो कर्मा नृत्य का आयोजन भी इन्हीं के माध्यम से देखने को मिल जाता है। ठीक है, एक नाम होता है कि कौन सी चित्रकला की शैली जो है वह आपके यूपी की काफी फेमस है। हमारे यहाँ पर यूपी की जब बात की जाए तो यूपी में कौन सी चित्रकला शैली आपको बेसिकली देखने को मिलती है। देखिए, पुराने समय के जो लोग हुआ करते थे वो अपने खाली समय में क्या करते थे, कुछ विशेष प्रकार की चित्रकला वगैरह को बनाते रहते थे। अब सीधी सी बात अगर देखा जाए तो ये किसी लोकेशन से विशेष संबंधित होता है। इसको आप चित्रकला को ना समझिए बल्कि यूं समझिए जैसे भाषा, अगर कोई पूर्वांचल से संबंधित है तो उसके टोन में भोजपुरी का मिक्सअप आएगा। कोई पश्चिमी यूपी से है तो वो थोड़ा सा खड़ी बोली का इस्तेमाल करेगा, तू तड़ाक की बात करेगा। कोई हरियाणा से है तो उसका तो विशुद्ध रूप से होगा। कोई केरल वगैरह से है तो उसकी भाषा अलग होगी। कोई जम्मू कश्मीर है, पंजाब से है तो उसका अलग भाषा होगा। तो जैसे हम भाषा के टोन को पकड़ पाते हैं उस क्षेत्र के आधार पे, तो इसी तरीके से क्या होता है, लोगों के पर्सनालिटी का भी आधार देख मिलता है। जैसे रहने खाने का ढंग, पहनने ओढ़ने का ढंग या बातचीत करने का लहजा, तो यह चीज़ें क्या होती हैं, हर एक चीज़ों में परिलक्षित होती हैं। तो कोई भी व्यक्ति अगर जो मान लीजिए कोई चित्र वगैरह बनाता है तो उसमें उसके कुछ क्षेत्रीय जो मानक होते हैं उसमें जरूर दिखाई पड़ते हैं और उसी को उस विशेष क्षेत्र के परिप्रेक्ष्य में हम शैली का नाम देते हैं। तो इसकी जब बात की जाए तो हमारे यहाँ पर जो बुंदेलखंड में चित्र बनाए गए हैं, खासा अगर देखा जाए तो इनको हम बुंदेली शैली नाम देते हैं। कंदरा मतलब जो मिर्जापुर का पठारी क्षेत्र है वहाँ पे कई सारी गुफाएं वगैरह हैं, तो उसके अंदर जो आपकी बनाई गई चित्रकला शैली है उसको हम कंदरा शैली या विलुप्त शैली के रूप में जानते हैं। और तीसरा होता है आपके मथुरा लोकेशन में, जहाँ पे मथुरा ब्रजमंडल की बात की जाए तो यहाँ पर जो चीज़ें आपकी बनाई गई हैं इसको हम इस परिप्रेक्ष्य में देख पाते हैं। तो इस तरीके से हमारे यहाँ पर लोकेशन के आधार पे ये सारी शैली आपको देखने मिलती है। ठीक है, आगे की जब बात की जाए तो एक नाम आता है कि कौन से चित्रकार ऐसे हैं जो यूपी से संबंधित आपको दिख मिलते हैं, वो कौन चित्रकार है।
तो यहाँ पर कौन से ऐसे चित्रकार हैं जिनका संबंध आपके यूपी से होता है। बाकी इस पांडे सर कोड को जरूर ध्यान रखिएगा, क्योंकि आप भी जानते हैं आपकी संकल्पनाओं में आप किसी भी प्रकार के कोर्स को कैरी करते हैं तो उस दशा में ये आपको सुनिश्चित छूट दिलवाता है। और अमित पांडे नाम का टेलीग्राम चैनल भी ध्यान रखिएगा, क्योंकि इसके माध्यम से क्या होता है, आपको कोर्स के मंतव्य के हिसाब से जो प्रकार की पीडीएफ होती है वह आपको यहाँ पे मिलती रहती है। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, क्योंकि आप भी जानते हैं रख हौसला वह मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा। तो थक कर ना बैठ ए मंजिल के मुसाफिर, क्योंकि मंजिल भी मिलेगी, मंजिल से मिलने का मजा भी आएगा। तो अगर आप लोग इस सेशन में जुड़े हैं तो एक काम और करिएगा कि इस सेशन को लाइक और साझा भी करिएगा। यहाँ पर चित्रकार की जब बात की जाए तो उनका नाम क्या होता है, तो खासा ध्यान रखिएगा, हमारे यूपी से लगभग सभी हैं, खास करके उपरोक्त सभी की जब बात की जाए तो चमन भी हैं, कृष्ण चैतन्य भी हैं, मुरलीधरन अहिवादी भी हैं। नाम आता है कि पाकिजा नाम की एक आपने फिल्म सुनी होगी, अगर इसकी बात की जाए तो यह उत्तर प्रदेश के किस एक निर्माता निर्देशक के द्वारा बनाई गई है। पाकिजा, पाकिजा नाम की फिल्म की जब बात की जाए, पुरानी फिल्मों के कई सारे संदर्भ आपके यूपी से देखने मिलते हैं। उसकी कथानक हो जाती है, डायरेक्टर हो जाते हैं, उसके अभिनेता हो जाते हैं, जो अत्यधिक मात्रा में आपके यूपी से संबंधित हैं। तो अब पाकिजा की जब बात की जाए तो पाकिजा नाम की फिल्म जो बनाई गई है वो किसके माध्यम से, तो एक व्यक्ति होते हैं जिनका नाम है कमाल अमरोही। अमरोही से पता ही चल रहा है कि ये कहाँ से संबंधित है, अमरोहा से, ठीक है। तो अमरोहा नाम का जो लोकेशन है वहां से इनका संबंध हो जाता है, कमाल अमरोही। तो कमाल अमरोही ने क्या किया है, पाकिजा नाम की फिल्म को पूरी तरीके से दुरुस्त किया, उसके निर्माता निर्देशक के रूप में जाने जाते हैं। एक नाम होता है कि कौन सी फिल्म लेखक की जब बात की जाए तो इनका संबंध आपके यूपी से देखने को मिलता है। मतलब हमारे यहाँ पर यूपी से फिर से एक बार फिल्मों के लेखक का नाम देखने मिलता है। तो अभी हमने देखा कमाल अमरोही आपके अमरोहा जिले से संबंधित हैं। इवन अगर देखा जाए तो आपने नाम सुना होगा राही मासूम रजा, इनकी जब बात की जाए तो इनका भी संबंध है। और मुखराज शर्मा की जब बात की जाए तो इनका भी नाम आपको देखने मिलता है। तो इस तरीके से ये सारे लेखक जो हैं वो आपके यूपी से संबंधित हैं। नाम आता है कि यूपी के परिप्रेक्ष्य में राज्य सरकार के द्वारा टूरिस्ट स्थलों में हेलीकॉप्टर सेवा शुरू करने की बात की गई है। और इसकी जब बात की जाए तो ये निर्णय लिया गया है कहां से इसको चालू किया जा रहा है, उत्तराखंड से, झारखंड से, मध्य प्रदेश से या फिर आपके उत्तर प्रदेश से। अब ये तो बात क्लियर है क्योंकि हम यूपी के बारे में अध्ययन कर रहे हैं तो यहाँ पे हो जाएगा उत्तर प्रदेश में। पहले चरण में इसकी जो शुरुआत हुई थी वो आप भी जानते हैं, आपके नैमिषारण्य में क्या किया गया था, इस सेवा की शुरुआत करी गई थी। और नैमिषारण्य के अलावा अयोध्या की जब बात की जाए तो अयोध्या को भी कनेक्ट करने की बात चली थी। अयोध्या के अलावा बताया गया है कि आगरा को भी कनेक्ट किया जाएगा। आगरा के अलावा आपके मथुरा से भी कनेक्टिविटी होगी। इवन आप कह सकते हो कि जो बनारस है वहां पर भी। तो कुछ ऐसे टूरिस्ट प्लेस हैं जो हमारे यहाँ पर काफ़ी फेमस हैं। अगर उनकी बात की जाए तो अब वहाँ पर हेलीकॉप्टर टैक्सी मिलेगी जो आपके उस स्थल का क्या करेगी, भ्रमण वगैरह कराएगी, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश में ये सेवा चालू की गई है। किसी एक राज्य सरकार के द्वारा स्वच्छ त्यौहार स्वस्थ त्यौहार अभियान की शुरुआत करी गई है। क्या है? स्वच्छ त्यौहार स्वस्थ त्यौहार अभियान की शुरुआत करी गई है और इसका नाम होता है महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश या फिर आपका कर्नाटक। तो इसका सही उत्तर क्या होगा?
तो खासा ध्यान रखिएगा, स्वच्छ त्योहार स्वस्थ त्योहार ये जो अभियान शुरू किया गया है वह किसके माध्यम से, तो वह एक बार फिर से आपके उत्तर प्रदेश के द्वारा चालू किया गया है, जिसका मंतव्य होता है कि हमें त्यौहार मनाना है लेकिन त्यौहार के साथ हमें गंदगी नहीं फैलानी है, बल्कि हमें क्या करना है, अपने एनवायरनमेंट को भी साफ सुथरा रख के चलना है। तो इन्हीं सारे आधारों को हम विशेषतः यहाँ पे देख पाते हैं। बाकी इस सेशन में अगर आप जुड़े थे तो एक काम जरूर करिएगा कि इस सेशन को लाइक और साझा कर दीजिएगा और क्लास की पीडीएफ को प्राप्त करने के लिए इस टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि इसके माध्यम से क्या होता है, आपकी क्लास की संबंधित जो पीडीएफ होती है वह आपको प्राप्त हो जाती है। बाकी आज के सेशन को यहीं तक रखते हैं, पुनः आपसे कल मुलाकात होगी। आज के लिए इतना ही। Thank you, all the best, bye bye, take care, good night, शुभ रात्रि, सब खैर।